कि दोस्तों नमस्कार कि दोस्तों कि पिछले 3 महीने से मही हो गया जून हो गया जुलाई खत्म और फिन महीने इस मैनिपूल में जू हो रहा है उसे को पढ़ता था समस्छन कोशिश करता था लेकिन मैं उसके बारे में कमेंट करने में करता था क्योंकि मुझे कि असलियत में कुछ मालूम नहीं है और जो प्रेस में आ रहा है जो अबारों में आ उसके बारे में उसके उसको वेज करके मुझे बीडियो बनाने में कुछ जैदा अच्छाuchen नहीं लगता जब तक·कि मैं कई जगह से उसको वरिफारे नहीं कर ले दूसरी बात यह sous kän यह काम सरकार का है जब नगालाइंड में इतना ज Дस्वी इन सर्चंशिंशी लेकिन पिछले हफ्ते भर से कुछ ऐसे डिवलाप्प्रेंट हो रहे हैं जिनको देख करके ऐसा लगता है कि इस मामले में बात करने से बचा नहीं जा सकता है हुगा क्या कि पार्लामेन का सेसन शुरू होने के एक दिन पहले कुछ सरार्ती तत्त्तों ने एक वीडियो वाइरल कर दिया जिसमें दो अलेजरली कुकीज लेडिज को कि इस्टिप करके नंगा करके उनको ले जा रहे हैं और उसको काफी वाइरल किया यह बोला कि यह मैती समाज के जो लोग है वो पुराफाद कर रहे हैं और वो रिस्पार्ण बोले है उस वीडियो का वाइरल होना था कि पूरे देश में आग लग गए अब पोजीशन पार उससे पहले कुछ ना कुछ एक सभूपा लेकर कहा आते हैं जैसे कि पिछले से पिछली बार एक हुआ था वह पेकर सब्सक्राइब का कुछ था जिसको गारे ने पब्लीज कर दिया था उचकर में पूरा पालेमेंट का बाजा बजाया इन लोगों ने उसके बाद पिछले जो सेशन था बजर सेशन था उसमें वो जो अदानी वाला जो था ना लीख हो गया था वो कौन सी थी वो अमेरिका के कोई कंपनी थी जिसने उसके वारे में पूरा पूरा लिख दिया था और फिर बाद में वो बहुत हंगामा हुआ पलेमें में आपको रावल गांधी का वो बयान भी याद होगा जिसको उन्होंने दिया उसके बाद में फिर काफी हंगामा हुआ उनके बातों को एक्सपेंज किया गया आतुराजी राहूल गांधी साहब आज की देर में मेंबरा पालेमेर भी नहीं है लेकिन इस बार जो मनिपूर वाइलेंस का जो वीडियो वाइरल हुआ उसकर में पालेमेंट अभी तक नहीं चल पा रही है और यहां तक हो गया है कि पालेमेंट नहीं चल पाने का तो एक अलग वज़ा है बट इस सरकार के खिलाफ एक no confidence motion भी कांग्रिस ने मूब कर दिया है और वो शाह जो बहस है वो एक-दो दी में होने वाली है दूसरा development यह हुआ कि इस वीडियो जो वाइरल हुआ था उसको देख करके हमारे मुख नयाएधिस जस्टिस धननजय है चंदर चूड इन्हों ने स्यों मोटो को ले लिया और सरकार को वार्णिंग दी कि अगर आप कुछ नहीं कर सकते तो हम कुछ करेंगे अब सरकार क्या कर रही स्थथ चत रहें और सीजी आई ने जो वार्निंग दी एक इसो लेटर रेंस को देख कर के तो वो उसके बारे में लोग काफी चर्चा कर रहे थे कि ऐसा हो गया वैसा हो गया और यह बात सही भी है कि सुप्रीम कोट का जो रवया है वो थोड़ा आदमी की परसेप्शन में बायस लगता है जब बंगाल में चुनाओं के बाद दंगे हुए थे तब सुप्रीम कोट के कोई नहीं लगा अभी जब रामनोमी के टाइम में जब वहां पर वेस्ट वेंगाल में गण्बढ़ भी तब स्के बाद क्या बता है अभी जो पंचायत के लेक्शन हुए थे उसमें जो तब हिंसा हुई सुप्रीम कोड कोई बढ़नी लगता है यहां तक सुप्रीम कोड म करते हैं कि सुप्रीम कोड लेगा यह से ले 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 कि कोई भी ले सकता है इसे बात नहीं थीक है राजस्तान में इतना ज्यादा अगर आज की डेट में आप रिपोर्टिंग देखें क्रिमिनल लिकार्ड देखें तो राजस्तान में रेप के सबसे ज्यादा गट्टाएं हो रही हैं लेकिन सब चुप है ना तो वहां पर कोई पॉलिटिकल लीडर जाता है ना कूट जाता है चतिस गड़ में हो रहा है तो ठीक है वह एक सोसाइटी का अबरेशन है जिसके बारे में होता रहता है बट तो तो उस के बाद जो देश में चर्चा शुरू हुई उसी चर्चा में एक चन्नाई-बेस्ट पॉलिटिकल कमेंटेटर हैं अगर्स बत्त कडरते हैं कि हांब कि क्या है क्या है अब हिंदूस्तान है अगर कोई कि भी कहीं पर भी कुछ भी एक्शन होगा और मेरी राय है कि अब यह गलत हो रहा तो मेरे को पुरा पूरा फिटमाइक पूरिशन है अर्टिकल नाइटी मेरे लिए है मैं उसको बोल सकता हूं तोनों में अपना परसेप्शन बत रहा है उस इंटरू के बाद DMK की जो गौर् कि उनको अरेस्ट कर लिया अब मैं आपको बता दूँ कि यह ऐसी गवर्मेंट है DMK जो अपने खिलाब कुछ भी नहीं सुन सकती वो बिहार का एक यूटूबर है मनीश कर्शप या क्या नाम है उसका उसको उन्होंने अरेस्ट किया ता क्योंकि उसने यूटूब में क्यों लणू में जाते हैं उंके कि यह मिष्ति होता है यह आया लेकर फॉर्म जो है पड़क गई और उनको जाकर दिया तो बदरी से सैदरी साब को हुआ थीक अगैलिया है अब इसमें यह है कि ना तो सी शीर एTE ने कोई किया है नहीं कहित किभे confidence इसिशीव नहीं किया प basis of an F.I.R. filed in a court, Tamil Nadu police goes to the house of Badrish Sathari and arrest him. अब कितना ये justified है, कितना justified है, मैं इसको आपके उपर छोड़ देता हूँ. लेकिन ऐसा हो रहा है, और अच्छा लगता है कि जो भी यहां पर आपके पास में राय है या यह है, तो उसको थोड़ा सभाल करके करिये, क्योंकि यहां पर कुछ ऐसी गवर्मेंट हैं, जो बिना मतलब में आपको उठा करके अंदर कर देंगे, उसके बाद में आपको जमान मिलेगी, नहीं मिलेगी, वह एक कहानी है, तो इसके बारे में जो न्यूज है, वो साथ कई जगह चपी है, हिंदों में भी चपी है, और बाकि लोगों ने भी कवर किया है, अभी तीन-चार गंठे पहले कि यह न्यूज है, मैंने पहले बोला था कि मेरा जो वीडियो बना आने का वो लाइन से हट करके होता है, जिसको शायद आपको में इस्ट्रीम मेडिया कभी नहीं बताएगा, बताएगे, क्योंकि उसको किसे मतलब नहीं है, उसको इसे पैसे नहीं मिलते हैं, तो वो नहीं उठाता है इस चीज़ों को, बट इस आर इस्माल इंसिदेंसेंसे विच आर एफेक्टिंग और डेली लाइफ इन पर्टिकुलर एइन जनरल बहुत वेस तोनों तरीके से कटती हैं, तो मैं आपको डेकन हलाल का एक अर्टिकल छपा है, वो मैं आपको दिखा देता हूं, अगर इस्ट्रीम याड क्रेस्ट ना करें कि इस्ट्रीम याड क्रे में, देखिए क्या हो रहा है, यह देखिया, चैन्नाई पप्रिसर बद्री सचाधरी आरेस्टर पर प्रवोकेटिव रिमार्क आन सी जाई रिगार्डिंग मनीपूर वाइलेंस, अब देखिए, जुलाई 29, कितने बज़े का है, एक बच के पांच मिनर को या अपलोड किय गया है, और उसके बाद में अप्रेट किया गया है, एक बच के 14 मिनट पे और अभी हो रहे हैं, चार बच के 47 मिनट जिसमें में वीडियो बना रहा हूं, यह हैं बद्री सचाधरी रभ, इसमें लिखा है, वेल-नोन प्रप्रिसर और पॉलिटिकर अनलिस बद्री सचाधरी was on Saturday arrested by the Tamil Nadu Police for his provocative remarks on CJI, over the Supreme Court's observation that it would be forced to intervene in the madnay-pour violence if the center did not act, द्यान से पढ़िये, सुनिये यह क्या बोल रहे हैं, से साधरी जो अठामा साल के हैं, is the founder of किजाब्खु, पाथी, पगम, मेरा प्रोण से तरवे रभड हो तो माप कर दिया कि मैं तमिल पढ़ने में जादा आवे, तमिल के जो वर्डे उनको प्रोणसिट करने में comfortable मैसूस नहीं करता हूं, और मैं पढ़ दी जादा हूं, आम हम बेसिकली हिंदी मीडियम एट्वेंट और थोड़ा सा कैसे विकर के थोड़ा सा अंग्लिजी सीख लिया तो बोल लेता हूं, लेकिन मेरे को तमिल के बारे में और तेलकू के बारे में या दूसी लेंग्विजे से बारे मालूम नहीं है, यह लिखते हैं, वन आप लीड और घर है, मॉनिको, संदे मॉनिको, एंटेकन टू पराम बलूर, पराम बलूर, वेर फिस्ट इनफर्मिशन रिपोर्ट वस फाइल अगेंस्ट इम बेस दान प्रेंट फाइल बाई लायर, अड्वोकेट रहे है, कभी वेरासू, कभी या वेरासू क्या है, पता नहीं, उस 173a, 153a and 505 is the charm of the Inner Penal Code. In an interview to Adhan Tamir a popular YouTube channel, Seth Ardari had criticized the Supreme Court observation that it would be forced to intervene in the Manitpur issue of if the center did not act immediately. मनित्पूर हाइकोड डिसीजन तो ग्रांट सिद्ट्राइब इस तो देखिए अभी क्या हुआ तक यहां पर यह जहां से देखिए हैं अभी तो बीपीशी ने क्लियर कर दिया कि अभी तो पर कंट्रोल करना यह जगड़े हो रहे हैं बाके तो कुछ नहीं है ठीक है पर्लेमेंट में जब नो कर्णेंस मोशन में अधान मंत्री साब जब आप देंगे तो क्या बोलता हैं तमझ में आएगा पर आप देखिए अधरी से द्रीश अधरी शेद रिसेट इन अंट रिव और तो कुछ रखिए तो को इन अच्छादर चूट को अंको गन दे देने से यह और उनको बॉलना चाहिए कि तुम जाओ जा कर आप ए मनिकूल में प्रीस रिस्टोर करो ये तो है डिकन हलल की रपोर्ट और दिखाता हूं आपके पास आपके कुछ और रिपोर्ट है तो यही करता है ना भाद गिए अभी इस्ते पीछे वाग एक निक्त झाल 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 यह देखे यह हिंदू की न्यूजए पॉलिकल कमेंटेटर और प्रफिसर बद्री सश्य अधरी अरेस्ट प्रिसाइजिंग सीजिए शुप्रीम कोट वर मैनिपूर वाइलेंस यह देखाए दिया एक्स्प्रेस विव एक्स्प्रेस विव आपको एक और अच्छी सी न्यूजए बताता हूं इसी कंटेट्स में वह यह है कि हमारे सुप्रीम कोट में एक प्रोफिसर साव है हजराबाद इंडिस्ट्री में कहीं पर है वो उन्हों ने डाइरेक्ट उनके खिलाब उन्होंने करन्त आप पर को एक इंटर्व्यू दिया था उसमें कुछ बोला था कि जो भी है वो सब मैतरी कर रहे हैं और कुकी से हैं तो और कुकी लोगों को बहुत हराज कर रहे हैं काफी कुछ उन्होंने बखवास किये करन्त आपर तो वैसे करन्त आपर को जो इंटर्वी दिया उस चक्कर में वहां की गवर्मेंट ने मनिपुर की गवर्मेंट ने इन प्रोफेसर साब को तलब कर लिया बोला आज उनका यह पक्रिला को यह फाय फाय होगी और किसी मजिस्टेट इनको संबन दे दिया अठ्ठाई तारीक को जाना में लिस्टेट था लेकिन सीजियाई साब उस दिने डिस्पोज थे इसलिए वह मामला सुना नहीं गया अब इस मामले को आप सुन लीजिए तो संजे कौन ने उस मामले में हैदराबाद के प्रोफेसर को सैथ 31 तारीक को सुनने को बुलाया ऐसा मैंने देख रहा हूं इसमें लिखा हुआ अब यह कौन लेके जया है अगर मैं इसको थोड़े सब्सक्राइब के बताऊं आपको तो मालूम पढ़ेगा कि क्या है यह कहां देखें एक बाइस देलोग इसको जो वह ब्रिंदा गुरूवर और वहां लोग इसको लेके गए सब्सक्राइब करने हैं और यह लिए लिए सब्सक्राइब को सुन लेता है कि दूसरा अगर कोई आदमी हो तो इसको बोलेगा आप जो प्रोसीजर है उसको लिकर करके आओ जो भी आपके पास में अल्टाइट रिमेड़ी है उसको एक्जास करो अब यह क्या दमाशा करते है आप सुप्रिम कोट पहते हैं लेकिन नहीं एक पडिकलर तबका है वकीलों का जो जजजेश के सामने जा करके अगर खड़ा हो जाता है तो वह जाज उसको उम्रानी करता है विवर्स एक बार बतादो जजजेश भी पहले एड्वोकेट ही हुआ करते हैं और जो उनके सा सब्सक्राइब करते हैं तो तो यह दो समाचारते जिनको मैंने एक ही में बंडल कर दिया है पड़ी से साधरी का जो इशू है उसको उठाया है और साथ में वो जो प्रोपेशर है जिसका मामला सुप्रिपोर्ड में गया है और एक लिए गया है उसको यह लोग 31 तारीक को सुनने को तयार हो गया है मनिपूर्ड वाइलेंस में बहुत कुछ होने वाला है देखेंगे जब पर्लामेंट में जब प्रशान मंत्री सहाब यह जो पॉजिजन पार्टी जैन को दोहेंगे तो अब के लिए इतना है अगले टॉपिक के अथ के लिए आपने जयाए करिए मिलते हैं फिर तो कि नमस्कास यह